साथियों कोरोना वैश्विक महामारी से निपट निकलिये भारत के अब तक के प्रयासों ने दुनिया के सामने एक अलग ही उधान प्रस्तूत किया है भारत दुनिया के उन देशों में है जिसने कोरोना वाइरस की गंभीरता को समझा और समय रहते इसके खिलाब एक व्यापक जंग शुरू की शुरुवात की भारत ने एक के बाद एक अनेक निर्ने किये उन फैसलों को जमिन पर उतारने के लिए भरसक प्रयास किया सभी सरकारों को साथ लेकर के आगे बढ़ने के में कोई कमी न रहे इसकी चिंता की और जैसा आप जानते हैं एक ऐसी बिमारी थी जिसका रूप रंग कुछ पता नहीं था एक कैसे आती हैं कहां जाती हैं किसके पास पहुंचती हैं कुछ पता नहीं था तब जो भी आवशक निर्णय करने के ज़रोत पड़ी एक्सपर्स की मदद से करते रहें एरपोर्ट के पर विदेश्यों से लोगों के आने वालों के थर्मल स्क्रीनिंग हो विदेश्यों में फसे भारतियों को स्वदेश लाने की बात हो दुनिया के कई देशों से भारत में आने वाले हवाई यातायात को बंद करने का बड़ा कठीन निर्नय हो मेडिकल इन्फासक्चर को इस महामरी से निपटने के लिए तैयार करने के लिए प्रियांस हो हर स्तर पर भारत एक के बाद एक प्रोयक्टिव होकर के फैसले करता गया राज सरकारों के सहयोग से इन फैसलों को गती भी बिली भारत ने जितनी तेजी से काम किया है जितनी समगरता से काम किया है होलिस्टिक अप्रोच के साथ काम किया है आज उसकी प्रसंसा सिर्फ भारत में ही नहीं वर्ल हेल्थ और्गनाजेशन डबलू एचो ने भी किये है तमाम देश एज जूट होकर कोरोनों का मुकाबला करे इसके लिए सार्ग देशों की विशेस बैटक हो या जी ट्वेंटी देशों का विशेस सम्मेलन भारत ने इन सारे आयोजनों में बहुत महत्वपुर्ण भूमिका निभाई है इस दौरान दुनिया के अनेग देशों के राष्टा जक्षों से भारत लगातार संपर्क में है मेरी भी बात्चित होती रहती है और हम जानते हैं भारत एक विकास्चित देश है हमें पुरी तरह पता है कि हम गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने में व्यस्त है हमारी पुरी शक्ति की प्राथ्पिका वो ही है लेकिन ऐसे समय जब ये संकट आ गया तो एक जुड़ता के साथ राष्ट्रिय अंतराष्ट्रिय मंच पर हम निरंतर प्यास करते हुए आगे बढ़ रहे हैं